Hello friends, I Sushant welcome you all to class 9 history chapter number 2. We are continuing socialism, the Russian Revolution. So today we'll start from the civil war. इसका मतलब गृह युद्ध। इस जो गृह युद्ध रशिया में कैसे हुआ चलो देखते हैं। जब बोल्शेविकों ने जमीन के पुनर्वितरण का आदेश दिया तो रूसी सेना टूटने लगी। ज्यादातर सिपाही किसान थे। वे भूमि पुनर्वितरण के लिए घर लौटना चाहते थे, इसलिए सेना छोड़कर जाने लगे। गैर बोल्शेविक समाजवादियों, उदारवादियों और राजशाही के समर्थकों ने बोल्शेविक विद्रोह की निंदा की। उनके नेता दक्षिणी रूस में इकट्ठा होकर बोल्शेविकों से लड़ने के लिए टुकड़ियां संगठित करने लगे। 1918 और 1919 में रूसी साम्राज्य के ज़्यादातर हिस्सों पर सामाजिक क्रांतिकारियों और जार समर्थकों की नियंत्रण रहा। उन्हें फ्रांसीसी, अमेरिकी, ब्रिटिश और जापानी टुकड़ियों को भी समर्थन मिल रहा था। ये सभी शक्तियां रूस में समाजवाद को फैलते फूलते नहीं देखना चाहते थे। इन टुकड़ियों और बोल्शेविकों के बीच चले हुए जो गृह युद्ध के दौरान लूटमार, डकैती और भूखमरी जैसे समस्याएं बड़े पैमाने पर फैल गई। ये जो व्हाइट हाउस में जो निजी संपत्ति के जो हिमायती थे, उन्होंने जमीन पर कब्जा करने वाले किसानों के खिलाफ काफ़ी सख्त रवैया अपनाया। उनकी इन हरकतों के कारण इसके तो गैर बोल्शेविकों के प्रति जन समर्थन और भी तेजी से घटने लगा। जनवरी 1920 तक भूतपूर्व रूसी साम्राज्य के ज़्यादातर हिस्सों पर बोल्शेविकों का नियंत्रण कायम हो चुका था। उन्हें गैर रूसी राष्ट्रवादियों और मुस्लिम जदीदियों की मदद से यह कामयाबी मिली थी, जहां रूसी उपनिवेशवादी ही बोल्शेविक विचारधारा के अनुयायी बन गए थे, वहां यह मदद काम नहीं आ सकी। मध्य एशिया स्थित जो खिवा में बोल्शेविक उपनिवेशकों ने समाजवाद की रक्षा के नाम पर स्थानीय राष्ट्रवादियों का बड़े पैमाने पर जो कत्लेआम किया।
ऐसे हालात में बहुत सारे लोगों को यह समझ में नहीं आ रहा था कि बोल्शेविक सरकार क्या चाहती थी या क्या चाहती है। आंशिक रूप से इसी समस्या से निपटने के लिए ज़्यादातर गैर रूसी राष्ट्रवादियों का या उसको सोवियत संघ दिसंबर 1922 में रूसी साम्राज्य में से बोल्शेविकों द्वारा स्थापित किया गया। राज्य के अंतर्गत राजनीतिक जो स्वायत्तता दे दी गई, लेकिन क्योंकि बोल्शेविकों ने स्थानीय सरकारों पर ये कई अलोकप्रिय और सख्त नीतियाँ जैसे कि घुमंतुवाद, इसकी रोकथाम की कड़ी कोशिशें थोप दी थी, इसलिए विभिन्न राष्ट्र नेताओं या राष्ट्रीयताओं का विश्वास जीतने के लिए, विश्वास जीतने के प्रयास आंशिक रूप से ही सफल हो पाए। Next point, making a socialist society, Samajwadi समाज का निर्माण। गृह युद्ध के दौरान बोल्शेविक ने उद्योगों और बैंकों के राष्ट्र जो राष्ट्रीयकरण की जारी रखा। उन्होंने किसानों को उस जमीन पर खेती की छूट दे दी जिसका समाजीकरण किया जा चुका था। जब्त किए गए खेतों का इस्तेमाल बोल्शेविक यह दिखाने के लिए करते थे कि सामूहिकता क्या होती है। शासन के लिए केंद्रीकृत नियोजन की व्यवस्था लागू की गई। अफसर जो इस बात का हिसाब लगाते थे कि अर्थव्यवस्था किस तरह काम कर सकती थी, इस आधार पर वे पाँच साल के लिए लक्ष्य तय कर देते थे, है ना। इसी आधार पर उन्होंने पंचवर्षीय योजनाएं बनानी शुरू की। पहली दो योजनाओं के दौरान औद्योगिक विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने सभी तरह की कीमतें स्थिर कर दी। केंद्रीकृत नियोजन के या नियोजन से आर्थिक विकास को काफी गति मिली। औद्योगिक उत्पादन बढ़ने लगा। कैसे? नए नए औद्योगिक शहर अस्तित्व में आए। 1929 से 1933 के बीच तेल, कोयले और स्टील के उत्पादन में शत प्रतिशत वृद्धि हुई। मगर तेज निर्माण कार्यों के दबाव में कार्य स्थितियां खराब होने लगी।
जो मैग्नीटोगोर्स्क जो शहर में एक स्टील संयंत्र का निर्माण कार्य तीन साल के भीतर पूरा कर लिया गया। इस दौरान मजदूरों को बड़ी सख्त जिंदगी गुजरती या गुजरनी पड़ी, जिसका नतीजा ये हुआ कि पहले ही साल में 550 बार काम रुका। रिहायशी जो क्वार्टरों में जाड़ों में शौचालय जाने के लिए 40 डिग्री जो काम 40 डिग्री कम तापमान पर लोग चौथी मंजिल से उतरकर सड़क के पार दौड़कर जाने जाते थे। एक विस्तारित शिक्षा व्यवस्था विकसित की गई और फैक्ट्री कामगारों एवं किसानों को विश्वविद्यालयों में दखी, जो दखिला दिलाने के लिए खास इंतजाम ये किए गए। महिला जो कामगारों के बच्चों के लिए फैक्ट्रियों में जो बालवाड़ियों ये खेल दी गई, सस्ती स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराई गई। मजदूरों के लिए आदर्श रिहायशी मकान बनाए गए। लेकिन इन सारी कोशिशों के नतीजे सभी जगह एक जैसे नहीं रहे, क्योंकि सरकारी संसाधन सीमित थे। तो नेक्स्ट पॉइंट में दिया गया है जो कि स्टालिनिज्म एंड कलेक्टिवाइजेशन, तो इसको हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए सिर्फ इतना ही। All of you take care of studies. Thank you.